देखिए, पिछले दस सालों से भारत की करोड़ों जनता महंगाई की मार झेल रही है। उससे राहत के लिए इस बजट में क्या होगा, इसकी ओर सबका ध्यान जाएगा। किसानों की एमएसपी की मांग लंबे समय से चली आ रही है। साढ़े सात सौ किसानों ने अपनी शहादत दी। उनकी एमएसपी को बढ़ाने के लिए बजट में क्या है, इसको देखना होगा। भारत की सेना को आपने चार साल के ठेके पर रख दिया। अग्निवीर जैसी योजना लाकर भारत की सेना को कमजोर करने का काम किया। आपके खुद के घटक दल कह रहे हैं कि अग्निवीर वापस लो। उस अग्निवीर योजना को वापस लेकर सेना की भर्ती पुरानी स्थिति में सत्रह वर्षों के लिए जैसे पहले होती थी वैसे बहाल किया जा रहा है और उसके लिए बजट निर्धारित किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, इसकी ओर नौजवानों की निगाह होगी। तो युवाओं का रोजगार, किसानों की एमएसपी, देश की जनता को महंगाई से राहत, ये बड़े मुद्दे होंगे जिसकी ओर इस बजट में लोगों की अपेक्षा है और वो ध्यान रखे, अपना ध्यान देंगे। व्यापारी वर्ग जीएसटी से परेशान है, उसको आप क्या राहत देने जा रहे हैं? क्योंकि जीएसटी की मार दो तरफा पड़ती है, एक तरफ व्यापारी को पड़ती है और दूसरी तरफ उपभोक्ता को पड़ती है। जितना आप टैक्स बढ़ाते हैं वो कहीं ना कहीं घूम फिरकर जनता के ऊपर आता है और महंगाई बढ़ती है। तो इसलिए ये तमाम मुद्दे हैं जिसकी ओर हम सबका ध्यान रहेगा, क्या आता है बजट में, उसके बाद अपनी प्रतिक्रिया देंगे। जहां तक दिल्ली और पंजाब का सवाल है, दिल्ली का बजट तो मैं अभी से लीक कर सकता हूं। दिल्ली को पिछले नौ साल से 325 करोड़ से ज्यादा नहीं मिल रहा है। उसका सिर्फ एक कारण है कि दिल्ली की जनता ने आम आदमी पार्टी को चुन लिया, दिल्ली की जनता ने अरविंद केजरीवाल को अपना मुख्यमंत्री बना दिया। तो केजरीवाल जी मुख्यमंत्री कैसे बन गए, आम आदमी पार्टी की सरकार कैसे बन गई, इसका बदला लिया जा रहा है दिल्ली के लोगों से। लाखों करोड़ का टैक्स दिल्ली की जनता देती है केंद्र सरकार को और बदले में हमको पिछले नौ साल से 325 करोड़ रुपए मिल रहा है, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं मिल रहा है। और आज के बजट को मैं अभी लीक कर सकता हूं, आप देखिएगा बजट आएगा 325 करोड़ से ज्यादा हमें मिलने वाला नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.